कई बार लोगों के जीब पर सफेद रंग की मोटी परत दिखने लगती है इसके पीछे सबसे बड़ी वज़ा ओरल हाइजीन है लोग अपने दातों को तो साफ करते हैं लेकिन जीब की सफाई नहीं करते जिस वज़से जीब पर सफेद काई जम जाती है लेकिन इसके अलाव कई बार जीब पर सफेद परत जमने के पीछे सेहत से जुड़ी समस्या भी हो सकती है तो दोस्तों चलिए आपको बताते हैं कि किन स्वास्त कारोरों से जीब पर काई जम जाती है उससे पहले अगर आप चैनल पढ़ना है और ऐसी धिरोचान कारी चाते हैं तो चैनल को सब सब्सक्राइब करें अगर आपका इम्मिनिटी कम जोर है तब आपके जीब पर काई जम सकती है जीब पर बैक्टेरिया बढ़ने से कमजोर होती है और लोग संक्रमण की प्रक्टे में जल्दी आ जाते हैं वाकिया एक कंडिशन है जिस वजह से जीब पर सफेद मोटी परत जमने लगती है यह समस्या उन लोगों में ज्यादा होती है जो तमाको धूमरपान और सराप का अत्यदिक सेवन करते हैं दोस्तों सरीर में पोशक तत्वों की कमी से भी जीप पर काई जमने लगती है आयरेन विटामिन B12 और विटामिन D की कमी के कारण भी जीप पर सफेद परत जम सकती है दोस्तों आप लोग सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं अभी तक नहीं किये तो चैनल को सब्सक्राइब करें औरल हाईजिन का ध्यान नहीं रखने पर भी आपके जीप पर सफेद काई जम सकती है ऐसे में अपनी जीप के औरल हाईजिन का ख्याल जरूर रखें दोस्तों यह ते सफेद जीब होने के कारण के बारे में लेकिन आप जान लेते हैं कि सफेद जीब से छुटकारा कैसे पाया जा सकता है सफेद जीब की समसर से शुटकारा पानी के लिए आप नमक के पानी से कुला कर सकते हैं या मुग के बैक्टेरिया को तुरंथ हटाता है इसके अलावा आप एक चमच हल्दी पाउडर में निम्बू का रस अच्छी तरह मिलाएं इस पेश्ट को जीब पर रगड़ें इससे जीब की काई खत्म हो जाएगी गुनगुने पानी में एक चमच सेप का सिरका मिलाएं इस पानी से कुला करें इससे जीब से सफेद परत काफी जल्दी साफ हो सकती है तो दोस्तों ये छोटी से जानकारी आपको कैसे लगी अगर अच्छे लगी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ठेंक लिंग